दोस्तों, विलयन बनाने के लिए विलायक और विलयन दोनों का होना जरूरी है। और आज के इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि विलायक क्या होता है और विलायक किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा क्या होती है और इसके उदाहरण क्या हो सकते हैं। मतलब आपको विलायक के बारे में अच्छी जानकारी देंगे तो आप कह सकते हैं कि वीडियो आपके लिए काफ़ी अधिक उपयोगी है। मगर वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं और हम सबसे पहले बात करते हैं कि विलायक किसे कहते हैं। दोस्तों, विलायक असल में एक ऐसा पदार्थ होता है जिसका उपयोग विलयन बनाने के लिए ही होता है। अगर विलयन बनाया जाता है तो इसमें विलायक की मात्रा को ज़्यादा रखा जाता है और फिर इसमें अन्य पदार्थ जिसे विलेय कहते हैं को घोला जाता है। जैसे कि आपने जब नींबू पानी बनाया था तो उस समय नींबू को पानी में मिलाया था और उस समय नमक की मात्रा को कम रखा जाता था और पानी की मात्रा को ज़्यादा रखा जाता था और इन दोनों को मिलाने के कारण से यह विलयन बनता है। और इस क्रिया में जो पानी है वह ज़्यादा मात्रा में है और इसी को विलायक कहते हैं, क्योंकि विलायक वही है जिसमें किसी अन्य चीज़ को या फिर पदार्थ को मिलाया या फिर घोला जा सकता है और इस पानी में ही नमक को मिलाया जाता है। इस तरह से अगर आप अन्य पदार्थों को मिलाकर विलयन बनाते हैं तो उस विलयन में जिस पदार्थ की मात्रा सबसे ज़्यादा रहती है वह असल में विलायक होता है और इस तरह से भी इसे समझा जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि विलायक की परिभाषा क्या होती है। विलयन और विलायक को समझाना जरूरी है और आपको यह पता होना भी जरूरी है कि विलायक की परिभाषा क्या होती है। तो अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आइए इस बारे में बात करते हैं। दो या दो से अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण विलयन कहलाता है और विलयन को बनाने में जिस पदार्थ का सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है उस पदार्थ को विलायक कहते हैं। इसके अलावा विलायक को इस तरह से भी समझ सकते हैं कि अगर विलयन बनाया जाता है या फिर कह सकते हैं कि विलयन बनाया जा रहा है और उसमें एक पदार्थ है जो कि सबसे ज़्यादा मात्रा में है तो वही असल में विलायक होता है। इसके अलावा दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि विलायक के उदाहरण क्या हो सकते हैं। दोस्तों, विलायक के कई उदाहरण हो सकते हैं, मगर इसका सबसे सरल और प्रसिद्ध उदाहरण पानी होता है, क्योंकि पानी में हम कई पदार्थों को मिला सकते हैं और इसमें पानी की मात्रा को सबसे ज़्यादा रखी जाती है। जैसे कि पानी में नमक को मिलाना भी एक उदाहरण हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि विलायक के प्रकार क्या हो सकते हैं। दोस्तों, विलायक के अगर प्रकार की बात करें तो वह कुछ इस तरह से हैं। दोस्तों, अब तक आपने विलायक के बारे में काफ़ी कुछ जाना है, मगर आपको यह भी पता होना चाहिए कि विलायक कितने प्रकार के होते हैं और विलायक के प्रकार कुछ ऐसे होते हैं।
विलायक असल में दो प्रकार के होते हैं, जैसे कि ध्रुवीय विलायक और अध्रुवीय विलायक के नाम से जाना जाता है, और इस बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो इस तरह से दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर आपने जाना कि विलायक क्या है या विलायक किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा क्या है, इसके उदाहरण क्या है और इसके प्रकार क्या होते हैं। अगर आपके लिए जानकारी उपयोगी है तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।